दोस्तों ये जो वीडियो है ना काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, खास करके New Creators के लिए और उन क्रिएटर्स के लिए भी जो ग्रो कर रहे हैं, ग्रो कर चुके हैं, ग्रो करने वाले हैं, उन सभी के लिए। इस वीडियो में आप जानोगे कि क्या फ़र्क था उन क्रिएटर्स में जो अपने टाइम पर बहुत ग्रो किए पहले यूट्यूब पर, लेकिन अब ख़त्म हो गए, और क्या फ़र्क है उन क्रिएटर्स में जो अपने टाइम पर पहले बहुत ग्रो किए, अभी भी ग्रो कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आगे भी ग्रो करते रहेंगे। काफ़ी ज़बरदस्त वीडियो होने वाला है क्योंकि आपकी आगे की जर्नी के लिए इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो आपको यूट्यूब पर नहीं मिल सकता। हम शुरुआत करते हैं, हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक छोटा सा शहर है, ज़्यादा बड़ा नहीं, एक छोटा सा शहर है। उस शहर में सिर्फ एक ही चाय की दुकान है, ठीक है। तो शहर के सभी लोग वहीं पर चाय पीते हैं, ठीक है, और वो जो चाय वाला है उसका धंधा ज़बरदस्त चलता है। तो कुछ साल तक तो उसका जो धंधा है वो ज़बरदस्त चलता रहा, लेकिन फिर कुछ टाइम बाद उसका धंधा धीरे धीरे डाउन जाने लगा। एक टाइम पर लगभग ख़त्म सा हो गया। नहीं, उस चाय वाले ने कुछ ऐसा गलत नहीं किया जिसकी वजह से उसका जो धंधा वो चौपट हो गया, या फिर उसने अपनी चाय में कुछ कमी रख दी हो, ऐसा कुछ नहीं था। एक्चुअली हुआ ये कि उसी शहर में, उसी छोटे से शहर में और भी कई सारे चाय वाले आ गए, या फिर ये कहें कि उससे भी अच्छे चाय वाले आ गए। तो शहर में लोग तो उतने ही थे, लेकिन पहले सारे लोग जा रहे थे एक चाय वाले के पास में, लेकिन अब वही सारे लोग डिस्ट्रीब्यूट हो गए, कुछ यहाँ रह गए, कुछ वहाँ, कुछ वहाँ, कुछ वहाँ। इस वजह से इस चाय वाले के पास में बहुत ही कम लोग रह गए, तो इसका जो धंधा था वो ऑब्वियसली डाउन जाना ही है। पहले लोगों के पास में एक ही ऑप्शन था चाय पीने के लिए, और लोगों ने एक ही चाय चखी थी एक ही दुकान वाले की, तो लोगों को लगता था अरे यही चाय बेस्ट है, चाय ऐसी ही होती है, तो वही चाय पीते थे, ऑप्शन नहीं था लोगों के पास में। लेकिन अब जैसे ही इससे अच्छे चाय वाले आए और भी चाय वाले आए, तब लोगों को पता चला कि नहीं, चाय तो ये होती है असली, तो लोग वहाँ पर चले गए और ऑब्वियसली इसके पास ऑडियंस कम हो गई। सेम चीज़ यूट्यूब पर भी हुई। पहले जो क्रिएटर्स थे उन्होंने वीडियोस बनाए तो लोगों के पास में ऑप्शन ही नहीं थे देखने के लिए, तो लोग उन्हीं को देखते थे और देखकर बोलते थे अरे वाह क्या कमाल का है। लेकिन टाइम के साथ में और भी कमाल के क्रिएटर्स आते गए, या फिर ये कहे कि इनसे भी ज़्यादा अच्छे कमाल के क्रिएटर्स आते गए, तो लोगों ने देखा कि अरे ये तो इससे भी ज़्यादा कमाल का है। तो लोग किसको देखेंगे? लोग ऑब्वियसली जो ज़्यादा अच्छा है उसको देखेंगे। तो अब यहाँ पर आपको एक और बात समझ लेनी चाहिए कि पुराने जो क्रिएटर्स थे जो कि अच्छे खासे ग्रो करे लेकिन फिर से डाउन चले गए, डूब गए एक तरह के इस तरीके से। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि उन्होंने कुछ गलत कर दिया, कुछ गलत किया, नहीं, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया। अब लोगों के पास में ऑप्शंस बढ़ गए हैं, ठीक है। उन्होंने कुछ गंदा कंटेंट नहीं लाया जिसकी वजह से वो डूब गए, नहीं, वो तो कंटेंट वैसे ही ला रहे थे, लेकिन अब ऑप्शंस बढ़ गए लोगों के पास में देखने के लिए, तो अब लोग उसको चूज करेंगे जो कि उन्हें सबसे बेस्ट लगेगा। पहले क्वालिटी थोड़ी सी कम थी तो लोगों को लगता था अरे वाह यही सब कुछ है, लेकिन जब उससे ज़्यादा क्वालिटी वाली चीज़ आई तब लोग पता चला कि अरे असली क्वालिटी तो ये है, ये तो कुछ भी नहीं है, तो लोग यहाँ पर चले गए। तो अब हम फ़र्क जानते हैं उन क्रिएटर्स में जो पहले भी अपनी फील्ड में बादशाह थे और आज भी उन्होंने अपनी बादशाहत कायम कर रखी है। अगर हम कैटेगरी देखते हैं तो उनका नाम माइंड में आता है। संदीप सर पहले भी टॉप पर थे, अब भी टॉप पर है।
भुवन बाम पहले भी टॉप पर था, अब भी टॉप पर है। राउंड टू हेल आए थे तब भी ऊंचे ही थे, अभी भी ऊंचे ही जा रहे हैं, नीचे नहीं गए। इसी तरीके से और भी कई सारे क्रिएटर्स जो कि ऊपर जा रहे थे, ऊपर ही जा रहे हैं और बहुत बहुत ऊपर जा रहे हैं। रणवीर अलाहाबादिया पहले भी चले, अब और ज़्यादा चले, डाउन नहीं गए। क्या फ़र्क है इनमें? देखो दो चीज़ें होती है। पहली चीज़, अपने आप को हमेशा अपग्रेड करते रहना, जहाँ है वहीं नहीं टिकना, जहाँ आप हो सकते हो आपको वहाँ जाना। तो अपने आप को हमेशा अपग्रेड करते रहना, वो चाहे संदीप सर हो, भुवन बाम हो, कोई भी कंटेंट क्रिएटर जो कि आगे बढ़ा है उसने ये चीज़ की है, तो अपने आप को हमेशा अपग्रेड कर देना। दूसरी चीज़, अपग्रेड करने के चक्कर में अपनी जो फील है, जो ओरिजिनलिटी है, वो ना खो देना। इतना अपग्रेड कर लिया अपने आप को कि जो पुरानी वाली फील ही नहीं बची, पहले वाली बात ही नहीं रही। इतना नहीं कर। तारक मेहता का उल्टा चश्मा अपग्रेड किया, लेकिन ऐसा अपग्रेड किया कि अब कोई पसंद नहीं करता, लोगों को तो पुराना वाला ही चाहिए। अपग्रेड करने का मतलब था कि कुछ कुछ चीज़ें अच्छी कर लेनी चाहिए थी, मतलब कि कॉमेडी का जो लेवल है वो बढ़ाना चाहिए था, ह्यूमर बढ़ाना चाहिए था और अच्छे अच्छे कैरेक्टर ऐड करने चाहिए थे। उसकी बजाय इतनी क्वालिटी इंप्रूव कर दी, इतना कुछ कर दिया, अपग्रेड कर दिया कि वो पहले वाली फील ही नहीं बची। तो अपग्रेड करो, लेकिन पहले वाली जो फील है, जो मज़ा है, जो इन्फॉर्मेशन है, वो जो नॉलेज आपको मिल रहा है लोगों को आपकी वीडियो से, वो कम नहीं होनी चाहिए। जो मेन कोर जो है ना, कोर संदीप सर को लोग क्यों देखते हैं? ट्रस्ट की वजह से। किंग है वो, वो जेन्युइन है बिल्कुल, उसकी वजह से लोग उन्हें देखते हैं। वो चीज़ कम नहीं हुई, लेकिन बाकी उन्होंने अपना स्टूडियो अपग्रेड किया। सेमिनार पहले अलग होते थे, अब अलग होते हैं, वो उनकी जो थॉट प्रोसेस है वो चेंज हो गई है, तो बहुत चीज़ें बदली, लेकिन जो वैल्यू लोगों को मिल रही है ना, जो लोगों को पसंद आ रहे हैं, वो चीज़ नहीं उन्होंने बदली। तो अपने आप को अपग्रेड करो, लेकिन इतना मत बदल लो कि लोग ये सोचे कि यार पहले वाली फील ही नहीं रही। तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा जो शो है उसके फेल्योर से जो डाउनफॉल उसका जा रहा है। और अब जाते जाते मैं आपको एक ऐसा ब्रह्मास्त्र दे करके जाता हूँ जिसकी वजह से आप मुझे कमेंट सेक्शन में thank you ज़रूर बोलोगे। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ thank you ज़रूर बोलना एंड सब्सक्राइब करना है। मतलब मुझे लगता है कि मैं काफ़ी अच्छी एडवाइजेस आप सभी को देता हूँ जेन्युइन होकर के, तो एक सब्सक्राइब तो बनता है, जल्दी से चार लाख पर पहुंचा दो मुझे, ठीक है। बहुत आगे जाने के लिए, लंबा टिकने के लिए यूट्यूब पर ब्रांड वैल्यू हाई करने के लिए, ताकि आपको ब्रांड अच्छे मिले, स्पॉन्सर अच्छे मिले और व्यूज़ भी रेगुलरली अच्छे आते रहे, उसके लिए मैं आपको क्या टिप देना चाहूँगा, ब्रह्मास्त्र, बिल्कुल ब्रह्मास्त्र सटीक। अपनी फील्ड में टॉप नॉच क्वालिटी का कॉन्टेंट बनाकर दिखाओ, हर चीज़ में बारीकी से हर चीज़ को इतना गजब का बनाओ कि देखने वालों को मज़ा आ जाए। हर चीज़ में अलग ही निखार दिखना चाहिए, इतना नॉलेजेबल, इतना वैल्यूबल, क्या क्वालिटी, क्या वीडियो एडिटिंग, क्या ही थंबनेल्स बना रखे हैं, क्या ही म्यूजिक का सिलेक्शन है, क्या ही बोलने का तरीका है, क्या ही क्वालिटी और सब कुछ क्या ही फील दे रहा है सामने वाला बंदा। जब ये चीज़ लोगों को आपके अंदर दिखेगी तो लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे, लोग आप पे बने रहेंगे। और अगर टाइम के साथ में भी लोगों को वही फील दिखी, वही वैल्यू मिलती रही, तो लोग आपके साथ में बने रहेंगे, लोग दूसरी जगह नहीं जाएंगे। अगर लोगों को आपकी ही चाय अच्छी लग रही है तो लोग आपकी ही पियेंगे। देखिए, लोग वहीं की चाय पियेंगे जहाँ की चाय उन्हें सस्ती और सबसे अच्छी लगेगी।
अब यहाँ पर सब कुछ सस्ता है, मतलब सब कुछ फ्री है, तो लोग सबसे अच्छे को ही देखेंगे, जो सबसे अच्छी फील दे रहा है, जो सबसे अच्छी वैल्यू दे रहा है, जो सबसे अच्छा नॉलेज दे रहा है और जो अट्रैक्ट करके रख रहा है ऑडियंस को। तो अट्रैक्ट कौन कर पाता है, मतलब यानी कि ऑडियंस को कौन रिटेन कर पाता है, वो जो अच्छी फील दे पाता है, जो अच्छे इमोशन जनरेट कर पाता है। हर चीज़ में इतनी बारीकी से फोकस करो, इतना गजब का कंटेंट लाओ, लोग देखे बिना रह ना पाए, लोग इंतजार करें, लोग आपको कमेंट सेक्शन में गालियां देनी चाहिए कि यार तू वीडियो क्यों नहीं लाता यार, तेरे वीडियो देखने का बहुत मन करता है, तेरे वीडियोस क्यों नहीं आते। ऐसे कंटेंट बनाओ तब मज़ा आएगा, तब आप लंबे टिकोगे। तो ये जो एडवाइस है ना, ये इस वीडियो को अगर आप चाहो तो फिर से रिटर्न करके देख लो, फिर से देख लो, क्योंकि ये बात आप, आपके माइंड में घुसनी चाहिए। अगर माइंड में घुस गई ना, मज़ा आ जाएगा। अगर आपने ये चीज़ अप्लाई कर दी तो बहुत आगे तक आप जाओगे और फ्यूचर में thanks बोलोगे मुझे दिल से। तो दिल से आप सभी के लिए मेरी ये एडवाइस थी, अगर अच्छी लगे तो इसे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर लेना, यूट्यूब चैनल पर अप्लाई कर देना एंड आगे बढ़ जाना। सो इस वीडियो में इतना ही। एक लाइक एंड सब्सक्राइब जो कि बिल्कुल फ्री है, कर दो प्लीज़। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।